आज हम बात करने वाले हैं धान में लगने वाला khaira rog और इससे बचाव के उपाय। आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बाद बेल आइकन दबा दीजिए, जिससे जो भी हमारा नया वीडियो आए आपको सबसे पहले मिल सके। khaira rog धान में लगने वाला एक विशेष प्रकार का रोग है। यह रोग जस्ते यानी जिंक की कमी से होता है। जब धान में इसके लक्षणों की बात करें तो शुरुआत जब होती है इसकी तो पत्तियां पर हल्के पीले धब्बे दिखाई पड़ना चालू हो जाते हैं या पत्तियां पीली होना चालू हो जाती हैं। पत्तियां धीरे धीरे जो हल्के धब्बे हैं वो गाढ़े धब्बे होना चालू हो जाते हैं और पत्तियां कत्थई होना चालू हो जाती हैं और धीरे धीरे पूरा पौधा कत्थई रंग में बदल जाता है। जब आप पौधे का तना देखेंगे तो वो भी जब ज़्यादा ये रोग प्रभावित करता है हमारी धान की फसल को तो तना भी कत्थई हो जाता है और कत्थई रंग की जड़ें भी इसकी निकलती हैं। यानी जब हम पौधे को उखाड़ कर देखेंगे तो उसकी जड़ों को देखेंगे तो वो भी हमको कत्थई रंग की ही दिखाई पड़ेंगी। तो यदि पूरा पौधा हमारा प्रभावित हो जाता है तो हमको इस पौधे को बचा पाना काफ़ी मुश्किल होता है। इसलिए जब भी आपको इसके लक्षण शुरुआत में दिखाई पड़ें, यानी पत्तियों पर पीले धब्बे दिखाई पड़ें या पत्तियां पीली दिखाई पड़ें, उसी समय हमको इसके रोकथाम के उपाय कर लेना चाहिए, क्योंकि यदि हम सही समय पर रोकथाम के उपाय नहीं करते हैं तो पौधे कमज़ोर हो जाते हैं और कल्ले नहीं निकलते हैं, पौधा बौना रह जाता है और जिसका पूरी तौर पर विकास होना रुक जाता है, क्योंकि पत्तियां पीली हो जाती हैं और हमारी धान की फसल को 25 से 80 प्रतिशत तक नुकसान हो जाता है। तो अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसके बचाव के उपाय। तो धान की फसल की जब हम रोपाई करें तो उसके पहले यानी अंतिम जुताई पर हम जिंक का प्रयोग कर दें, या रोपाई करने के बाद जब हम उर्वरकों का प्रयोग करते हैं उस समय हमको जिंक सल्फेट का प्रयोग कर देना चाहिए। और यदि हमारे धान की फसल में इसके लक्षण रोपाई के बाद दिखाई पड़ते हैं तो उस समय भी हमको रोकथाम के लिए जिंक सल्फेट का छिड़काव करना ज़रूरी हो जाता है। तो रोपाई के समय या रोपाई करने के पहले यदि आप मिट्टी में जिंक सल्फेट देना चाहते हैं तो जो 21 प्रतिशत की जिंक सल्फेट आती है उसकी मात्रा आपको 5 से 6 किलोग्राम मात्रा लेनी है और एक एकड़ में प्रयोग कर देना है। यदि आप 33 प्रतिशत मात्रा की जिंक ले रहे हैं तो आपको 4 से 5 किलोग्राम मात्रा प्रति एकड़ देने की आवश्यकता होगी। रोग लगने की अवस्था में यदि आपकी फसल में रोग दिखाई पड़ रहा है यानी शुरुआती लक्षण दिखाई देना चालू हो गए हैं तो इस समय जो है आपको 21 प्रतिशत मात्रा वाली जो जिंक सल्फेट है उसकी 2 किलोग्राम मात्रा और साथ में 1 किलोग्राम बुझे चूने का पानी लेकर के 400 लीटर पानी में घोल बना करके छिड़काव कर देना है। यदि आप 21 प्रतिशत की जगह पर 33 प्रतिशत की मात्रा वाली जिंक ले रहे हैं तब आपको 1.5 किलोग्राम मात्रा जिंक सल्फेट की लेनी है और बाकी प्रक्रिया उसी प्रकार से करनी है, जैसे 1 लीटर बुझे चूने का पानी और 400 लीटर पानी में लेकर के छिड़काव करना है।
इसके जगह पर दोस्तों अब चिलेटेड जिंक का अधिक प्रयोग किया जा रहा है, क्योंकि चिलेटेड जिंक जो है जल्दी रिजल्ट देती है और मात्रा भी इसकी बहुत कम पड़ती है। तो यदि आप चिलेटेड जिंक का उपयोग कर रहे हैं तो 200 ग्राम मात्रा आपके एक एकड़ के लिए पर्याप्त है और 200 ग्राम मात्रा को लेकर के 2 किलोग्राम यूरिया में मिला करके छिड़काव कर सकते हैं। ऊपर जो हमने बताया था 21% और 33% मात्रा, उसको भी आप यदि चूना ना मिले, यदि चूने के साथ आप छिड़काव नहीं करना चाहते हैं तो 2 किलोग्राम यूरिया प्रति एकड़ मिला करके छिड़काव कर सकते हैं। यदि आप चिलेटेड जिंक ले रहे हैं तो आपको 180 लीटर से 200 लीटर पानी की आवश्यकता होगी और 2 किलोग्राम यूरिया को साथ में मिला करके छिड़काव कर देना है और दूसरा छिड़काव आपको 10 से 12 दिन के बीच में कर देना है। यदि आप सही समय पर और सही मात्रा में यूरिया के साथ में जिंक को मिला करके अपने धान की फसल में प्रयोग कर लेते हैं तो आप निश्चित ही khaira rog से अपनी धान की फसल को बचाव कर पाएंगे और अच्छी उपज ले पाएंगे। मिलते हैं इसी उम्मीद के साथ नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।